नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जो बीएड वर्सेज बीटीसी चल रहा था उसी के बारे में बात करेंगे। तो इसमें क्या सुप्रीम कोर्ट के कुछ आदेश जारी हुए हैं, रात को कल आए थे, उससे पहले भी उसमें जो कुछ सूचनाएँ थी मैं बताना चाह रहा हूँ आपको। जस्ट इसी के जो है दो तीन महीने पहले मान लीजिए, तो ध्यान से देखिए इसमें क्या लिखा कि वर्तमान याचिका याचिकाकर्ता द्वारा अधिकार की धारा तेईस एक के तहत दिए गए केंद्र सरकार के निर्देश के संदर्भ में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद, इसके बाद एनसीटीई द्वारा जारी दिनांक 28 जून 2018 की अधिसूचना को अमान्य करने की मांग करते हुए दायर की गई। बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 इस अधिसूचना में 23 अगस्त 2010 की पिछली अधिसूचना में कुछ संशोधन पेश किए गए, जिसमें प्राथमिक और उच्च प्राथमिक दोनों स्तरों पर शिक्षकों के लिए आवश्यक योग्यता निर्धारित की गई। ध्यान से आप सुनिएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। उसके बाद संशोधन अधिसूचना का सार ये था कि बीएड धारक अभ्यर्थी डिग्रीधारी कुछ अन्य आवश्यकताओं को पूरा करने के अधीन प्राथमिक विद्यालय के शिक्षकों के रूप में नियुक्त होने के हकदार होंगे। ये बात कर रहे हैं उस समय जब बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस सॉरी जब बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस की जब भर्ती आई थी उस टाइम एक बीएड वाला हुआ था और उनहत्तर हज़ार वालों में भी मान लीजिए कोर्ट में चला गया था। जैसे राजस्थान में भी बहुत लंबे समय तक कोर्ट में चला और वो फिर जो है बीएड वालों को वहाँ से टर्मिनेट कर दिया गया, हटा दिया गया। अभी फ़िलहाल जो छत्तीसगढ़ में नियुक्ति पत्र बीएड वालों को नहीं दी गई। जो मैंने ग्रीन कलर से जो ये हाईलाइट किया इसमें बताया गया कि डिग्रीधारियों कुछ अन्य आवश्यकताओं को पूरा करने के अधीन, मतलब इसका जैसे ब्रिज कोर्स जो छः महीने का होता था वो कराकर इनको जो है पात्र बनाया गया था कि ये भी एलिजिबल हैं, ये पढ़ा सकते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखिए, इस न्यायालय ने 2023 की सिविल अपील संख्या, देखिए संख्या भी यहाँ पर है, आप ध्यान से देखिए, पचास अड़सठ है ये संख्या। इसमें जो ये बताया गया कि एस एल पी सी संख्या दो सौ सात चार तीन आब्लिक बीस इक्कीस से उत्पन्न फैसलों में, इस संख्या को आप वेबसाइट पे डालकर डिटेल भी निकाल सकते हैं। तो देवेश शर्मा बनाम भारत संघ और अन्य शीर्षक दिया दिनांक ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस, ये लेटेस्ट है, ग्यारह अगस्त की बात है, पिछले महीने की। उक्त अधिसूचना को निरस्त करने हेतु निर्देशित किया गया। इस निर्णय के द्वारा इस न्यायालय ने उक्त अधिसूचना को रद्द करने के राजस्थान उच्च न्यायालय के निर्णय को बरकरार रखा। तो राजस्थान के उच्च न्यायालय ने बीएड वालों को टर्मिनेट कर दिया गया था, तो उसी के फैसला को उन्होंने क्या किया कि बरकरार रखा कि हम भी जो है बीएड वालों को टर्मिनेट करते हैं। टर्मिनेट मतलब मैं इसको अयोग्य समझता हूँ, प्राइमरी के लिए, प्राइमरी के लिए पात्र नहीं है। हम इस रीट याचिका में उक्त निर्णय अनुपात लागू करते हैं।
उसके बाद वर्तमान याचिका को प्रार्थना ए के संदर्भ में उसी हद तक अनुमति दी जाती है जो एनसीटीई द्वारा 28 जून 2018 को जारी अधिसूचना से संबंधित है। ध्यान दीजिएगा कि 28 जून 2018 को एनसीटीई ने नकार दिया था, उसी के आधार को ही सारे लोग जो है मानकर प्राइमरी की जो भर्ती है एनसीटीई के आधार पे ही तो सारा एग्जाम होता है। जब उसने ही जारी अधिसूचना से संबंधित एनसीटीई ने हटा दिया, अनुमति नहीं दी, तो परिणामी विज्ञापन और उसके अनुसरण में उठाए गए अन्य कदम भी अमान्य माने जाएँगे। देखिए ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट यहीं पर है कि पहले ही उसने कह दिया है एनसीटी ने कि परिणामी विज्ञापन और उसके अनुसरण में उठाए गए अन्य कदम भी अमान्य माने जाएँगे। अगर पहले एनसीटी ने मना कर दिया है तो भर्ती निकाल कर उसमें अगर लिख भी दिया जाए कि बीएड और बीटीसी जो एलिजिबल हैं तो समझ जाइए कि कोर्ट में तो आदेश नहीं है, या एनसीटीई का आदेश नहीं है, भर्ती कराने वाले की गलती है। फिर उसने आपका एग्ज़ाम कराया और जो भी प्रोसेस हुआ आपने दिया, बट आपको एग्ज़ाम से बाहर कर दिया गया। तो यही एक मेन टॉपिक। अभी आप देखेंगे कि अभी इस टाइम जो एक वैकेंसीज आई है जिसमें आप देख रहे होंगे चंडीगढ़ पीआरटी करके आया हुआ, उसमें साफ साफ ऐसे लिखा है कि बीएड आपके पास होना चाहिए या फिर बीटीसी या डीएलएड जो भी है। जबकि पीआरटी से बाहर हो गया है, अभी भी उस पर विवाद चल रहा है, लेकिन उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और इन सबों से वो एक हज़ार रुपया खूब आराम से ले लेगा, वो एक हज़ार रुपया फीस है वो, और फिर भी जाके वो फंस जाएँगे, फिर उनको जॉब नहीं मिलने वाला है। और ढाई सौ सीट होगा, इससे ज़्यादा सीट भी नहीं है उसमें, लगभग ढाई तीन सौ सीट है, यही है। कैटेगरी वाइज तो बहुत कम पड़ेगा। और उसका एक हज़ार शुल्क है, सोचिए कितने बच्चे उसको भरेंगे। अभी डेट भी है, बट उसने अभी भी मेंशन नहीं किया कि बीएड वालों को जो है उसमें नहीं रखा जाएगा। तो ये सब एक तरीके का धांधली स्कैम भी है, इससे भी आप बच के रहेंगे। आप पढ़े लिखे हैं तो समझदारी से रहिए। उसके बाद इस याचिका में बिहार राज्य के इस न्यायालय के समक्ष एक पक्ष नहीं है, मतलब बिहार राज्य का जैसे होता है ना कि हम भर्ती निकाले हैं तो अब बिहार का भी कोई जाएगा और न्यायालय में जो है एक पक्ष रखेगा कि बीएड वालों को आप रखिए, तो कोई पक्ष ही नहीं है बिहार राज्य का। इस प्रकार हम बिहार राज्य द्वारा जारी अधिसूचनाओं के संबंध में कोई टिप्पणी नहीं करते जिसकी वैधता को इस रीट याचिका में चुनौती दी गई है। तो रीट वाला जो राजस्थान का था, राजस्थान में चैलेंज किया गया था, राजस्थान में बीएड को बाहर कर दिया गया और वहाँ पर उन्हें अमान्य घोषित कर दिया गया। बट बिहार के गवर्नमेंट द्वारा या बिहार के किसी भी खंडपीठ द्वारा किसी भी याचिका जो भी है पुनर्याचिका के, के संबंध में कुछ भी जो है <clears throat> बिहार राज्य द्वारा अधिसूचना के संबंध में कुछ भी न्यायालय में समझ पक्ष नहीं है। इसके वजह से जो है आप मान के चलिए कि बिहार राज्य में भी बीएड वालों को रखा नहीं जाएगा। जब बिहार राज्य में जो भर्ती हो रही है bpsc की, उसमें जो है पीआरटी के लोग नहीं रहेंगे।
पीआरटी में बीएड के लोग नहीं रहेंगे, सॉरी बीएड के लोग जो है पीआरटी में नहीं रहेंगे, इनको मौका नहीं दिया जाएगा। तो अब क्लियर हो गया है, आप इसके रिसोर्सेज जुटा सकते हैं। और मैंने आपको पढ़ के स्पष्ट बता दिया, ये हिंदी में था, हिंदी में आपको समझ में भी आएगा, आप भी इसको पढ़ सकते हैं ध्यान से, इसका मतलब निकाल सकते हैं। मेरा काम था बताना कि आप जो है कहीं किसी के छलावे झांसे में ना आए और अपनी जो है एक डायरेक्शन जो होता है पॉजिटिव डायरेक्शन, उसमें तैयारी करें, टाइम को बर्बाद ना करें, क्योंकि समय आपका बहुत मूल्यवान है। जब आप समझ गए कि कोर्ट जब राज़ी नहीं है तो फिर गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। और जो अभी आप भीड़ लगाएंगे वहाँ पे धरने देंगे, उसमें भी अपोजिट केस बनेगा, आपका ही करियर बर्बाद होगा। उसमें ग्रुप बनाने से कुछ नहीं मिलने वाला है, क्योंकि कोर्ट से बड़ा हमारा देश में कोई भी यूनिट नहीं है। कोर्ट से बड़ा कोई यूनिट नहीं है, ना गवर्नमेंट है ना सेंट्रल गवर्नमेंट, कोई नहीं। जो कोर्ट कहेगा वो मानना पड़ेगा। हाँ, गवर्नमेंट में और यहाँ पे जो राज्य की सरकारों में, उनमें सब यही दोष है कि अगर आप फॉर्म फिल करवा दिए हैं तो उसका आधार क्या है, ये कैंडिडेट को भी समझना चाहिए। तुरंत फॉर्म फिल करा दिए, एग्जाम भी हो गया, उतनी परेशानियाँ भी हुई बच्चों को, फिर उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया, जबकि कुछ चीज़ फिक्स ही नहीं था। और उनके चेयरमैन बार बार यही कह रहे हैं कि वो जो होगा वो सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर, मतलब उनके हाथ में जब कुछ नहीं है, लेकिन वो वैकेंसी दे दिए थे आपको। तो समझ लीजिए इसी से आप कि जो भी कुछ करेंगे आप अपने होशो हवास में करेंगे, किसी के बहकावे में नहीं आएंगे। और कुछ गाइडलाइंस जो होती हैं उसको आप अच्छे से पढ़ेंगे, सोच समझ के जो है आप फॉर्म भरेंगे। अभी आप चंडीगढ़ का फॉर्म आया है, एक हज़ार रुपया उसमें लग रहा है, उसको आप लोग मत भरिएगा बीएड वाले जो भी रहें, क्योंकि वहाँ पर भी यही होगा, पैसा आपका ले लिया जाएगा, एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद वो आपको जॉब नहीं देंगे। अभी डीएसबी का आएगा, दिल्ली में भी आने वाला है, वहाँ पे भी बीएड शायद वो लिख दे सरकार और आपसे पैसे ले ले, एग्जाम करा ले। तो कहने का मतलब अब बिहार गवर्नमेंट में ये था कि कुछ आशा थी कि वो चेयरमैन सोच रहे थे कि कुछ न कुछ पॉजिटिव निर्णय आ जाएगा तो वहाँ पे जो bpsc के तहत जो है कुछ बच्चों को नौकरी दी जाएगी। उनके मन में तो ऐसा कुछ नहीं रहा होगा, अब भगवान जाने क्या है क्या चल रहा है। उन्होंने एक आशा जताई थी कि मतलब एग्ज़ाम हम ले लेते हैं तब तक। और यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस की बात नहीं है, बात टाइम की है, क्योंकि एग्ज़ाम कराने में केवल आप ही के पैसे से एग्ज़ाम नहीं होता है, ऐसा bpsc के चेयरमैन ने बोला भी था। और भी पैसा एक्स्ट्रा लगता है। वो ये भी बोले थे कि अगर कोई मांगे पैसा, मांग तो कोई कोई किया ही नहीं, मांगेंगे तो मैं पैसा भी दे दूंगा। ये तैयार भी थे, वो नीट एंड क्लीन बात करते हैं हमेशा हर एक चीज़ पे, तो पैसा भी वो फॉर्म का दे देते, वो तैयार भी थे। एक लड़के ने कोई आपत्ति भी दर्ज करने की कोशिश भी की थी, तो देने के लिए भी वो तैयार हो गए थे, शायद ऐसा सुनने में आया था। तो पैसे की कोई बात नहीं है, बात टाइम की है, थोड़ा बहुत पैसा फॉर्म भरने में लगा, लेकिन आप सतर्क रहिए, टाइम मेन है, क्योंकि एग्जाम में तैयारी करना पड़ेगा और आप परेशान भी होंगे और सिलेक्शन का भी कोई उम्मीद नहीं रहेगा, तो सब बेकार है, पानी फिर जाएगा पूरे मेहनत पे।
तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगर नेक्स्ट वीडियो में कोई आपको मैं बताऊँगा, कोई अपडेट आता है, आप इसको रिसर्च कर लीजिए अच्छे से अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, ये पहले का ही है, और लेकिन कल रात में जो फाइनल आ गया, वो फाइनल कापी इंग्लिश में है, मैं उसको पढ़ के बता देता, लेकिन ये हिंदी वर्जन ही आपको समझ में आएगा। ठीक है, बात दोनों का वही है। और चैनल पे आप बने रहिए, यूट्यूब चैनल पे जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट आता है तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को, आपको फिर से जानकारी मिलेगी। तब तक के लिए बाय बाय।